हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और आज का टॉपिक है संयुक्त सूक्ष्मदर्शी। क्वेश्चन कैसे आता है, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी किसे कहते हैं, आवर्धन क्षमता के लिए सूत्र निकालिए, व्यंजक की स्थापना कीजिए। ठीक है, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। आज की इस वीडियो के माध्यम से संयुक्त सूक्ष्मदर्शी आप इतना बारीकी से समझ जाओगे कि आपको भूलना है ना मुश्किल हो जाएगा। कहने का मतलब यदि एग्जाम में आएगा प्यारे बच्चों तो आप आसानी से कर पाओगे, एकदम इजी वे से। इसलिए आप लोग वीडियो को अंत तक देखिएगा और अच्छे से तैयार कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। किसी भी बोर्ड एग्जाम से हो आप, है ना, सबके लिए बिल्कुल पावरफुल वीडियो है। इसलिए आप लोग चाहे यूपी से हो, एमपी से हो, सीजी से हो, बिहार से हो, कहीं से भी हो, आप देख सकते हैं। तो संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के संयुक्त मतलब आपको पता है, संयुक्त मतलब प्यारे बच्चों जैसे दो चीजों को जोड़ दें उसे संयुक्त कहा जाता है। यानी यहाँ पे एक लेंस नहीं होगा, यहाँ पे एक से अधिक लेंस का प्रयोग किया जाएगा। ठीक है, जैसे हम दो उत्तल लेंस लेंगे और हम उसको संयोजन कर देंगे एक फ्रेम में, तो वो जो हमारा सूक्ष्मदर्शी बनेगा वो संयुक्त सूक्ष्मदर्शी कहलाएगा। सूक्ष्मदर्शी तो आपको पता है कि सूक्ष्म वस्तुओं को देखने के लिए जिस यंत्र का प्रयोग किया जाता है उसे कहते हैं सूक्ष्मदर्शी। सूक्ष्मदर्शी हमने दो प्रकार से बताया था पिछले वीडियो में, एक सरल सूक्ष्मदर्शी और एक संयुक्त सूक्ष्मदर्शी। सरल सूक्ष्मदर्शी हमने पिछले वीडियो में कवर कर दिया था, हो सकता है आप लोग देखे होंगे। और ये हमारा है प्यारे बच्चों संयुक्त सूक्ष्मदर्शी। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में भी कम फोकस दूरी वाले दो उत्तल लेंस होता है, यानी कम फोकस दूरी वाले दो उत्तल लेंस को हम एक फ्रेम में समायोजित कर दें वो हमारा बन जाता है क्या, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी। जैसा कि ये डायग्राम है प्यारे बच्चों, डायग्राम में समझेंगे आप लोग। ये आपका एक फ्रेम है, इस फ्रेम में एक दो लेंस है। ये हमारा मान के चलते हैं एल वन है, ये क्या है एल वन है, और ये हमारा एल टू है। दो लेंस है, दोनों के दोनों उत्तल लेंस हैं, इनकी फोकस दूरी थोड़ा सा कम है। इसको हम समायोजन कर देते हैं तो ये बन जाता है एक प्रकाशिक यंत्र जिसे संयुक्त सूक्ष्मदर्शी कहते हैं। क्लियर है ना? आवर्धन क्षमता किसे कहते हैं? अंतिम प्रतिबिंब द्वारा नेत्र पर कितना कोण बन रहा है और स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर स्थित वस्तु द्वारा नेत्र पर कितना कोण बन रहा है, इन दोनों का रेशियो ही कहलाता है आवर्धन क्षमता। फिर से समझने की कोशिश करिएगा, अंतिम प्रतिबिंब कहां पर बन रहा है वस्तु का, उसका जो नेत्र पर कितना कोण बन रहा है उसका, है ना, और स्पष्ट दृष्टि के न्यूनतम दूरी पर कोई वस्तु रखा है, स्पष्ट दृष्टि के न्यूनतम दूरी पर कोई वस्तु रखा है, उसके द्वारा नेत्र पर कितना कोण बन रहा है, इन दोनों का अनुपात ही क्या कहलाता है, आवर्धन क्षमता। ठीक है, परिभाषा लिखना है, नोट डाउन कीजिए। अंतिम प्रतिबिंब द्वारा नेत्र पर अंतरित कोण, स्पष्ट दृष्टि के न्यूनतम दूरी पर स्थित वस्तु द्वारा नेत्र पर अंतरित कोण के अनुपात को संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता कहते हैं। डायग्राम के माध्यम से देखें, ये बीटा क्या है प्यारे बच्चों, ये बीटा है अंतिम प्रतिबिंब द्वारा निर्मित कोण, और जो आपका अल्फा है वो स्पष्ट दृष्टि, हम अभी बता रहे हैं जब स्पष्ट दृष्टि की बात आ जाएगी उसकी दूरी को कैपिटल डी से दर्शाएंगे, डिस्टेंस।
स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी की बात आएगी तो आप कैपिटल डी से रिप्रेजेंट करोगे। किससे रिप्रेजेंट करोगे? कैपिटल डी से। उम्मीद है इतना तो क्लियर हो गया होगा कि आपका बीटा क्या है भैया, बीटा एक कोण है, है ना, जो कि प्रतिबिंब द्वारा निर्मित कोण है, और जो अल्फा है वो वस्तु द्वारा स्पष्ट दृष्टि के न्यूनतम, मतलब वस्तु को इत-, लेंस के इतने दूरी पर रखें कि वो हमें स्पष्ट रूप से दिखाई दे जाए। कुछ समझ में, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी मतलब हमें वो वस्तु अच्छे तरीके से दिखे, इतना दूरी पर वस्तु को रखना है, तब उससे जो कोण बनेगा उसे कहेंगे स्पष्ट दृष्टि से नेत्र पर बना कोण। मतलब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर रखे वस्तु द्वारा नेत्र से बना कोण है अल्फा और बीटा। ठीक है, इसके बाद ये डायग्राम पर बच्चों थोड़ा समझना जरूरी है। ये हमारा L2 है, ये L1 है, ये आई है ना, आई यानी आंख, आई के पास जो हमारा लेंस है उसे क्या बोलेंगे, नेत्रिका लेंस, और जो वस्तु के सामने जो लेंस है उसे कहते हैं अभिदर्शक लेंस। ठीक है, वस्तु के सामने, जैसे भैया जब हम देखते हैं तो डायरेक्ट हम इस लेंस के माध्यम से नहीं देखते हैं, हम इस लेंस को देखते हैं, इस लेंस के सहारे से हमको वस्तु का प्रतिबिंब, अ, दिखता है। लेकिन वाकई में ये जो लेंस है वो वस्तु को नहीं देखता, वस्तु को ये लेंस देखता है, और ये जो वस्तु को लेंस देखता है, वस्तु के सम्मुख जो लेंस होता है उसे कहते हैं अभिदर्शक लेंस। क्या बोलते हैं प्यारे बच्चों, अभिदर्शक लेंस। ये जो वस्तु के सम्मुख है, मतलब सॉरी लेंस के सम्मुख जो हमारा एक वस्तु ए बी है, ये पहले L1 के, अ, द्वारा प्रतिबिंब A1 B1 पर बना रहा है। कहां पे, A1 B1 पर। जो A1 B1 है बच्चों, ये दूसरे लेंस यानी नेत्रिका लेंस के लिए वस्तु का कार्य करता है, और इसका अंतिम प्रतिबिंब यहां पर देखिए A2 B2 बन गया। मतलब ये जो AB है, AB अभिदर्शक लेंस के लिए वस्तु का कार्य करेगा जिसका प्रतिबिंब A1 B1 बना। अब जो A1 B1 है वो नेत्रिका लेंस के लिए वस्तु का कार्य करेगा और इसका अंतिम प्रतिबिंब प्यारे बच्चों A2 B2 पर बनेगा। ठीक है, नोट डाउन करिएगा। हम यदि बात करें वस्तु की दूरी को यू से दर्शाते हैं, बिल्कुल अभिदर्शक लेंस है इसलिए ओ कर दिया हमने। इसका प्रतिबिंब ए डैश बी डैश, तो यहां तक की दूरी प्रतिबिंब की दूरी भी से दर्शाएंगे। और इसको वी ओ क्यों लिखे हैं प्यारे बच्चों, क्योंकि अभिदर्शक लेंस की बात कर रहे हैं। यहां पर हमने मान लिया ओ केंद्र का लेंस ये भी, ठीक है, इसलिए ये भैया ई, ई मतलब आंख से देखते हैं, नेत्रिका लेंस है, ठीक है, आई मतलब आंख होता है, तो नेत्रिका लेंस से देख, अ, देखते हैं अपन, ठीक है, इसलिए ई। अब इसके लिए वस्तु कौन सा है, ए वन बी वन। फिर से समझने की कोशिश करेंगे, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे प्यारे बच्चों। यहां पे जो नेत्रिका लेंस है इसके लिए वस्तु का आकार ए वन बी वन कर रहा है, इसको भी हम यू से दर्शाएंगे, वस्तु की दूरी को यू से ही दर्शाते हैं, यहां भी यू से ही दर्शाया था हमने, लेकिन ओ अभिदर्शक लेंस तो ओ लिख दिया हमने, यहां भी यू से ही दर्शाएंगे वस्तु की दूरी को, लेकिन यहां पर नेत्रिका लेंस, इसलिए प्यारे बच्चों यू ई लिख देते हैं।
और एक चीज और यदि आप जानना चाहते हैं, ई यहाँ पे क्यों लिखते हैं, नेत्रिका है, नेत्रिका को बोलते हैं बच्चों आई पीस, क्या आई पीस। और ये ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट मतलब यहाँ पर अभिदर्शक, ऑब्जेक्टिव भी कह सकते हैं, O V J E C T I V, objective यानी आपका अभिदर्शक होता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। ओ से हमारा अभिदर्शक लेंस, ई से नेत्रिका लेंस, वस्तु की दूरी को यू से ही रिप्रेजेंट करेंगे, अभिदर्शक के लिए तो ओ है, नेत्रिका के लिए ई है, इसके लिए ये प्रतिबिंब, इसके लिए ये प्रतिबिंब है, इसलिए वी ओ से। इतना क्लियर है, एक एक पॉइंट इसलिए बता रहा हूं क्योंकि आगे यूज होगा, आप डाउट में ना रहें। आगे चलते हैं, आपको लिखना है क्या, आवर्धन क्षमता। आवर्धन क्षमता का सूत्र किसे क्या होगा, अंतिम प्रतिबिंब द्वारा नेत्र पर अंतरित कोण बटे स्पष्ट दृष्टि के न्यूनतम दूरी पर स्थित वस्तु द्वारा न्यूनतम कोण। तो संयुक्त सूक्ष्मदर्शी, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता, आवर्धन क्षमता इक्वल हमने क्या कहा, अंतिम प्रतिबिंब द्वारा नेत्र पर अंतरित कोण, अंतिम प्रतिबिंब द्वारा नेत्र पर अंतरित कोण, ठीक है, फिर डिवाइड बाय स्पष्ट दृष्टि के न्यूनतम दूरी पर स्थित वस्तु द्वारा नेत्र पर अंतरित कोण, स्पष्ट दृष्टि के न्यूनतम दूरी पर स्थित वस्तु द्वारा, ठीक है, नेत्र पर अंतरित कोण। ये हो गया फिर बच्चों, ये आपका आया आवर्धन क्षमता। क्या आया, आवर्धन क्षमता। यदि हमने मानी कर चला कि भैया प्रतिबिंब द्वारा निर्मित कोण कितना बीटा है, ठीक है, और वस्तु द्वारा जो निर्मित कोण अल्फा है, तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, small m, small m equal beta upon alpha, या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, बीटा को टेन बीटा और अल्फा को टेन अल्फा। यहाँ पर लिख सकते हैं अल्फा बराबर टेन अल्फा व बीटा बराबर टेन बीटा। यदि अल्फा और बीटा का मान अत्यंत कम है, है ना, तब ऐसा होता है। तो यहाँ पर आप नीचे लिख भी लीजिए ताकि आप लोगों को डाउट ना हो सके, क्योंकि अल्फा व बीटा का मान अत्यंत कम है, अत्यंत कम है, अल्फा और बीटा का मान अत्यंत कम है। तो इसको आप समीकरण एक दे सकते हैं प्यारे बच्चों, यहाँ पे हम इसको समीकरण एक दे देते हैं क्योंकि जरूरत पड़ेगी। अब फिर से डायग्राम में चलते हैं। बीटा आपको कहाँ दिख रहा है, ये बीटा यानी टेन बीटा, और कोण बराबर क्या होता है, चाप बटे त्रिज्या। इसी प्रकार प्यारे बच्चों हम लेंगे टेन थीटा का फार्मूला। टेन थीटा क्या कहता है, लंब बटे आधार, तो इसका लंब ये हो जाएगा और आधार ये हो जाएगा, ठीक है, यहां से यहां तक, ठीक, इतना क्लियर है। फिर समझने की कोशिश करेंगे। हम क्या करेंगे, ई कैपिटल ई ले लेते हैं तो और अच्छा रहेगा। तो हम बोल रहे हैं प्यारे बच्चों कि टेन थीटा बराबर होता है लंब बटे आधार। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि चित्र से, कहाँ से, चित्र से डायरेक्ट लिखते हैं, बहुत ज्यादा लिखने की जरूरत नहीं है। टेन बीटा, क्या टेन बीटा, लंब क्या हो जाएगा ए वन बी वन और आधार हो जाएगा ई बी वन। कितना हो जाएगा A one B one, A one B one बटे ई बी वन। वाह वाह, टेन अल्फा, टेन अल्फा बराबर अल्फा देखो कहाँ पे, ये अल्फा है, कोण के सामने वाली भुजा लंब, तो ए बी बटे ओ बी, ए बी बटे ओ बी, ए बी बटे ओ बी, ए बी बटे ओ बी। लेकिन प्यारे बच्चों सोचिएगा, ए बी बटे हम डी करेंगे, क्यों? क्योंकि बोला ना हम ऐसी दूरी पर रखें कि प्रतिबिंब स्पष्ट रूप से दिखाई दे। तो स्पष्ट रूप से दिखाई देने के लिए जो न्यूनतम दूरी लेकर चलते हैं वो कैपिटल डी मानकर चलते हैं। क्या मानकर चलते हैं? कैपिटल डी मानकर चलते हैं। स्पष्ट दृष्टि के न्यूनतम दूरी पर प्रतिबिंब बने तो उसको हम कैपिटल डी मानकर चलते हैं। अब समीकरण एक से, समीकरण एक से, समीकरण एक क्या कहता है, m बराबर टेन बीटा, टेन बीटा का मान ए वन बी वन बटे ई बी वन, ओके, और टेन अल्फा मतलब ए बी बटे डी। एक काम करते हैं ना, समझिएगा, ये जो नीचे आ रहा उसको नीचे आने दो, जबरदस्ती क्यों फेंक रहे हो उधर उधर, इसको नीचे आने दो, ओके। और जो नीचे जा रहा है, जो ज्यादा ही नीचे जाएगा तो उसे ऊपर उठा दो, यानी अंश का हर नीचे आता है और हर का हर ऊपर जाता है। ये आपका कंप्लीट हो गया। इसको थोड़ा सा और यदि अरेंजमेंट करना चाहते हो तो ए बी को इधर ले आओ, ए बी को इधर ले आओ, तो ए वन बी वन बटे ई बी वन हो जाएगा into D upon, sorry A B करना है ना, ए बी कर दो, और यहाँ पर ई बी वन, ठीक है। तो आपका ए बी है, यहाँ पे डैश को हमने कट कैंसिल कर दिया, तो ये प्यारे बच्चों ए बी है, क्या है, ए बी है।
ए वन बी वन बटे ए बी है। फिर बार बार कह रहा हूं ना, फिर आप मत कहना कि सर समझ में नहीं, ए बी है और ये ई बी वन है। क्या है? ई बी वन। ये कहां तक पहुंच गए हम, तो समीकरण इसको दे सकते हैं दो, समीकरण दो। इतना क्लियर है, इसके आगे भी बहुत कुछ है, तो आप स्टेप बाय स्टेप समझते चलें तभी आपको समझ में आएगा और मजा भी आएगा। अब देखिएगा, एक समरूप त्रिभुज हम लेकर चलेंगे, मतलब यहां पर, और समरूपता का नियम क्या है प्यारे बच्चों कि समरूप त्रिभुजों के संगत भुजाओं का अनुपात समान होता है। एक त्रिभुज इसको लेंगे ए बी ओ या ए ओ बी में, ए ओ बी में ए बी का संगत ए डैश बी डैश, फिर समझिएगा ए ओ बी और A one B one O या A one O B one में, मतलब ये वाला त्रिभुज ये वाला त्रिभुज, ए बी का संगत A one B one, O B का संगत ओ बी वन। फिर समझिएगा ए बी का संगत ए वन बी वन और आपका ओ बी का संगत ओ बी वन। ठीक है, वही दोनों त्रिभुज लेकर चलेंगे। कौन कौन सा त्रिभुज? दो त्रिभुज हमने बोला आपको कि त्रिभुज समरूप त्रिभुज, समरूप त्रिभुज आप लेकर चलेंगे A one B O N sorry या ए वन ओ बी वन व त्रिभुज ए ओ बी में। यदि हम इसका भुजा लेंगे ए वन बी वन तो इसका संगत होगा ए बी, इसका यदि हम संगत भुजा लेंगे B one O B one इसका हो जाएगा ओ बी। मैंने आपको बता दिया संगत भुजा, दो समरूप त्रिभुज है तो संगत भुजाओं का अनुपात समान होता है। इतना क्लियर है। इसके बाद हम समीकरण दो में मान रखेंगे। देखिए ए वन बी वन बटे A B, A one B one बटे ए बी, इसके जगह लिख सकते हैं हम ओ बी वन बटे ओ बी। समीकरण दो में मान रखने पर, या समीकरण दो से ऐसा लिख दो बस, समीकरण दो से, समीकरण दो क्या कहता है, एम इक्वल, इसके जगह वैल्यू रखेंगे ना, ए वन बी वन बटे ए बी की जगह रख सकते हैं ओ बी वन बटे ओ बी। बाकी डायग्राम आपको पता होना चाहिए, डायग्राम यदि आपकी समझ में नहीं आया है तो फिर आप इसको नहीं कर पाएंगे। और इसको आप समीकरण तीन दे दें प्यारे बच्चों। अब हम आपको समझाने वाले हैं चिन्ह परिपाटी। चिन्ह परिपाटी ओ बी वन क्या है, ओ बी क्या है, ई बी वन क्या है या डी क्या है, इसको हम चिन्ह परिपाटी से आपको थोड़ा समझाते हैं। तो ये हमारा डायग्राम है, इस डायग्राम के आधार पर हम आपको थोड़ा सा क्लियर कर रहे हैं। तो डायग्राम में आपका ओ बी क्या है, यहां पर समझिए, ओ बी, ओ बी क्या है, वस्तु की दूरी यू है। लेकिन मैंने आपको एक चीज समझाया था कि लेंस के, इस लेंस के बाएं पक्ष पर, इसलिए ऋणात्मक होगा। इस लेंस के ये जो ए वन बी वन है, इसके लिए मैं बात कर रहा हूं, इसके लिए बात नहीं कर रहा हूं, ये अभिदर्शक लेंस के लिए बात कर रहा हूं, इसका ये प्रतिबिंब है, इसलिए इसके लिए जो प्रतिबिंब की दूरी होगी पॉजिटिव होगी। ठीक, दूसरा चीज अगला समझेंगे इसके लिए, ये आपका नेत्रिका लेंस है, इसके लिए वस्तु का आकार कर रहा है, तो ये जो यू ई होगा प्यारे बच्चों, ये होगा निगेटिव। ये क्या होगा, निगेटिव होगा।
तो यहां पर मैं थोड़ा सा यदि आपसे कह दूं चिन्ह परिपाटी से, चिन्ह परिपाटी से, चलो बताओ जरा, ओबी का मान आप बता दो, ओबी का मान यानी वस्तु जो आपका ए बी है प्यारे बच्चों, यहां से दूरी है, वस्तु की दूरी से माइनस यू ओ करेंगे क्योंकि बाएं पक्ष पर है, ठीक है। फिर O B one, O B one ये भी जीरो होगा और पॉजिटिव होगा, ये दाएं पक्ष पर है। फिर E B one, E B one ये क्या होगा, ये है इसके बाएं पक्ष पर है, इसलिए माइनस हो जाएगा यू ई। इस पूरे वैल्यू को, और जो हमारा स्पष्ट दृष्टि का जो न्यूनतम दूरी डी है वो भी निगेटिव होगा, ठीक है। यहां पर हमें दिखा दें कि स्पष्ट दृष्टि की जो न्यूनतम दूरी है, है ना, चिन्ह परिपाटी से, चिन्ह परिपाटी से जो डी का मान है ऋणात्मक होगा। क्यों ऋणात्मक होगा? क्योंकि प्यारे बच्चों वस्तु को हम इसी साइड ही रख सकते हैं। ये जो डी क्या है, स्पष्ट दृष्टि से न्यूनतम दूरी। तब हम समीकरण तीन से लेकर चलेंगे, समीकरण तीन, समीकरण तीन से, ठीक है, वैल्यू पुट कर देते हैं। पहले थोड़ा सा आपको हम समीकरण तीन यहाँ पर क्लियर कर देते हैं। समीकरण तीन क्या कहता है? समीकरण तीन कहता है ओ बी वन बटे ओ बी डी बटे ई बी वन। तो यहाँ पर वैल्यू पुट कर देते हैं प्यारे बच्चों, हम स्मॉल एम के जगह है, स्मॉल एम में जो भी वैल्यू है, ओ बी वन का मान कितना है, ओ बी वन मतलब ये भी नॉट या भी जीरो ही यहाँ पे कहेंगे, भी नॉट नहीं कहेंगे, ठीक है। और फिर ओ बी, ओ बी का one minus U zero into ये डी भी माइनस डी हो जाएगा, और जो ई बी वन था माइनस यू ई हो जाएगा। माइनस से माइनस कट जाएगा, ये माइनस बस बचेगा, तो स्मॉल एम बराबर माइनस भी जीरो बटे U zero into D upon U E, इतना हो गया। ये हमारा अगला समीकरण मिल चुका है, ये हमारा समीकरण चार मिल चुका है प्यारे बच्चों। अब यहां से हम कंडीशन लगाएंगे कि जब अंतिम प्रतिबिंब, पहला कंडीशन ये लगाएंगे, जब अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि के न्यूनतम दूरी पर बने, तो स्थित आपको फर्स्ट लगाना है। जब प्रतिबिंब का, जब प्रतिबिंब, जब प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि के, स्पष्ट दृष्टि के न्यूनतम, न्यूनतम दूरी पर बने, जब प्रतिबिंब कहां पर बने, स्पष्ट दृष्टि के न्यूनतम दूरी पर बने, ठीक। तो लेंस सूत्र आपको पता होगा, लेंस सूत्र one upon F equal one upon V minus one upon U. इसमें भी चिन्ह परिपाटी लगाएंगे, स्पष्ट दृष्टि के न्यूनतम दूरी पर बने प्रतिबिंब कहां बने, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बने। देखिए भैया एफ तो हम आंख से देख रहे हैं इसलिए एफ ही लगाएंगे, नेत्रिका लेंस है। स्पष्ट दृष्टि के न्यूनतम दूरी पर बने उस स्थिति में प्रतिबिंब को हम माइनस डी से दर्शाएंगे, है ना, माइनस लेंगे भैया, क्योंकि ई के लिए जो वस्तु है, फिर से हम बता रहे हैं, हमारा जो ई है नेत्रिका लेंस है, इसके लिए जो वस्तु का कार्य करेगा भी, है ना, इसलिए भैया माइनस डी रहेगा। ओके, फिर हमारा जो यू है वो अपना हो जाएगा माइनस यू ई, ये वस्तु की दूरी है, इसको तो निगेटिव से ही दर्शाएंगे। अब आगे चलकर कितना निकल कर आएगा वैल्यू, तो यहां से वन अपान एफ ही रहने दो इक्वल, ये माइनस है प्यारे बच्चों तो माइनस डी ही रहने दो वन अपान डी, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा वन अपान यू ई। दोनों पक्षों में यदि डी का गुणा कर दें तो यहां पर आपका कितना हो जाएगा, दोनों पक्षों में डी का गुणा करने पर, दोनों पक्षों में डी का क्या करने पर, गुणा करने पर, कर दीजिए गुणा, गुणा करेंगे प्यारे बच्चों तो डी अपान एफ ई हो जाएगा। यहाँ पर डी से डी कैंसिल हो जाएगा, लेकिन एक स्टेप कर लेते हैं, क्या जाता है डी अपान यू ई, फिर डी से डी क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो D upon F E equal minus one plus D upon U E. यहां पर आप देखेंगे समीकरण जो चार कहता है डी अपान यू ई, इसके बराबर यदि वैल्यू निकालना चाहें तो ये माइनस है इधर जाके प्लस में हो जाएगा, ये plus D upon F E. इसका मान कहाँ रखेंगे प्यारे बच्चों, इसका मान हम रख देंगे कहाँ पर रखेंगे, तो समीकरण, समीकरण चार में मान रखने पर, समीकरण चार में मान रखने पर रख दीजिए, कितना आएगा स्मॉल एम इक्वल आपका कितना हो जाएगा, देखिए समीकरण चार में बता रहा हूं, समीकरण चार कितना है, समीकरण चार है भी जीरो बटे यू जीरो माइनस में, और डी अपान यू ई का मान था one plus D upon F E. ये आ गया प्यारे बच्चों कंडीशन फर्स्ट का, जब प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बने। दूसरा जो कंडीशन आता है आप यहां पर लिखेंगे स्थित सेकंड, स्थित सेकंड जब प्रतिबिंब कहां पर बने, अनंत पर बने, तो वस्तु को कहां पर रखेंगे, फोकस पर रखेंगे। जब अंतिम प्रतिबिंब, जब अंतिम प्रतिबिंब, अंतिम प्रतिबिंब कहां पर बने, अनंत पर, अनंत पर बने, तो बताओ यूई बराबर कितना होगा, एफ ई, क्योंकि जब फोकस पर रखते हैं तो वस्तु का प्रतिबिंब कहां पर बनता है, अनंत पर बनता है। तो समीकरण चार ले लो, समीकरण चार से, समीकरण चार से स्मॉल एम बराबर कितना हो जाएगा, माइनस वी जीरो बटे यू जीरो इंटू जो आपका यू ई है उसके जगह एफ ही कर देंगे, यही आपका आंसर है। ठीक है, ये आपका दूसरा कंडीशन आया कि जब अंतिम प्रतिबिंब कहाँ पर बने, अनंत पर बने। जब अंतिम प्रतिबिंब कहाँ पर बने, अनंत पर बने। और जो पहला था स्पष्ट दृष्टि के न्यूनतम दूरी पर बने। तो ये आपका भैया ये जो समीकरण आपका पाँच था और ये जो समीकरण छः था, ये समीकरण पाँच और छः ही ये बताता है आवर्धन क्षमता किसके लिए, तो संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के लिए। उम्मीद करता हूँ इसे आप अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।